1. सूर्य वास्तव में एक तारा है जो हमारे सौर मंडल का केंद्र है। 2. सूर्य का विकिरण हमें ऊर्जा और ऊष्मा प्रदान करता है, जिसके बिना जीवन असंभव है। 3. सूर्य का व्यास लगभग 1.4 मिलियन किलोमीटर है, जो धरती के लगभग 109 गुना है। 4. यह गर्मी और प्रकाश का मूल उत्पादक होता है, जो हमें जीवन के लिए आवश्यक है। 5. सूर्य का तापमान लगभग 5500 डिग्री सेल्सियस है, जो बहुत उच्च है। 6. सूर्य ब्रह्मांड के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, जैसे कि वायुमंडल और Gravitation को बनाए रखने में। 7. इसकी ऊर्जा का एक बहुत छोटा हिस्सा ही पृथ्वी पर पहुंचता है, लेकिन यह हमारे जीवन के लिए काफी पर्याप्त है। 8. सूर्य की प्रकाश की रफ्तार लगभग 300,000 किलोमीटर प्रति सेकंड है। 9. जैसा कि हम जानते हैं, सूर्य के चारों ओर गोलाकार गब्बर होता है, जिसे कोरोना कहा जाता है। 10. सूर्य ग्रेविटेशनल चुंबकीय क्षेत्र बनाता है, जो हमें अन्य ग्रहों के आकर्षण में आधारित रखता है। 11. सूर्य के चारों ओर गर्मी और प्रकाश की चमक का कारण है, जिसे कोरोना कहा जाता है। 12. सूर्य का उत्पादन तापमान लगभग 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस होता है। 13. सूर्य धरती के लिए एक पर्याप्त आकार का है, जिससे यह जीवन के लिए संभव है। 14. सूर्य के चारों ओर के वायुमंडल को सोलर विंड कहा जाता है, जो धरती को प्रभावित करता है। 15. सूर्य अप्रत्याशित रूप से प्रकाशित होता है, जिससे सूर्य की पूरी जीवन चक्रीयता को समझना मुश्किल है। 16. सूर्य एक युगों तक अप्रत्याशित रूप से चलता है, जिसे सूर्य युग कहा जाता है। 17. सूर्य के चारों ओर की धाराओं का कारण ग्रेविटेशनल अंतरिक्षीय फील्ड होता है। 18. सूर्य की बुराई को देखने के लिए कभी नहीं देखा जाता है, क्योंकि यह हमें प्रकाश और ऊर्जा प्रदान करता है। 19. सूर्य के बिना धरती पर जीवन असंभव है, क्योंकि यह हमें गर्मी, प्रकाश और ऊर्जा प्रदान करता है। 20. सूर्य का अध्ययन हमें ब्रह्मांड के गहने रहस्यों को समझने में मदद करता है।